नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 22 सितंबर, दिन शुक्रवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बिहार में इस दिन से होगी बालू खनन की शुरुआत। Durga Puja को लेकर ये नियम हुआ तय। Vikram Lander और Pragyan Rover के साथ आज फिर से स्थापित हो सकता है संचार। बिहार प्रशासनिक सेवा के छह अफसर बदले, आठ आईपीएस अफसरों का किया तबादला। भारत के खिलाफ पहले वनडे में नहीं खेल पाएंगे स्टार्क और मैक्सवेल। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। NFC में ITI Trade Apprentice के 206 पदों पर निकली भर्ती। न्यूक्लियर फ्यूल कॉम्प्लेक्स के द्वारा ITI Trade Apprentice के 206 पदों के लिए आवेदन मांगे गए हैं। ऐसे में वे उम्मीदवार जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वे NFC की आधिकारिक website H T T P S colon slash slash W W W dot N F C dot G O V dot in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 30 सितंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। वहीं अगर इसके लिए शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार के पास किसी मान्यता प्राप्त संस्थान बोर्ड से 10वीं ITI डिप्लोमा सर्टिफिकेट या समकक्ष योग्यता होनी चाहिए। इससे जुड़ी अधिक जानकारी हासिल करने के लिए उम्मीदवार जारी किए गए अधिसूचना को देख सकते हैं। बिहार में इस दिन से होगी बालू खनन की शुरुआत। बहुत जल्दी बिहार में बालू खनन की शुरुआत होने वाली है। बता दें कि पहले बालू खनन की शुरुआत 1 अक्टूबर से होने वाली थी, लेकिन मानसून की अवधि को देखते हुए एनजीटी के द्वारा बालू खनन की शुरुआत 15 अक्टूबर से करने का निर्देश दिया गया है। ऐसे में बालू के अवैध खनन गतिविधियों पर लगाम लगाया जा सके, इसके लिए बिहार की राजधानी patna, saran, siwan, भोजपुर, औरंगाबाद, sheohar, katihar और madhepura में नए चेक पोस्ट और आउटपोस्ट का निर्माण किया जा रहा। इसके साथ ही अब बालू ढुलाई के लिए उपयोग में आने वाले वाहनों का पंजीकरण विभागीय पोर्टल पर कराना होगा, क्योंकि इसके बगैर चालान नहीं बनेगा। वहीं बालू लदे वाहनों के वजन के लिए वे ब्रिज और बालू घाटों पर सीसीटीवी कैमरे लगाने होंगे। इस बारे में सभी बंदोबस्तधारियों को संदेश भेज दिया गया है। Bihari Birthday Special में आज हम बात करेंगे राजशेखर के बारे में। राजशेखर का जन्म आज ही के दिन 1980 में हुआ था। यह एक भारतीय गीतकार हैं। उन्होंने 2011 की फिल्म तनु वेड्स मनु से गीतकार के रूप में बॉलीवुड में डेब्यू किया। उन्होंने Tanu weds Manu returns, Tumbbad, Veere di wedding, Hichki और उड़ी द सर्जिकल स्ट्राइक सहित अन्य उल्लेखनीय फिल्मों के लिए गीत लिखे हैं। उन्होंने अपने करियर की शुरुआत आनंद एल राय के सहायक निर्देशक के रूप में की थी। उन्होंने राय द्वारा निर्देशित और आर माधवन और कंगना रनौत अभिनीत बॉलीवुड फिल्म तनु वेड्स मनु में गीतकार के रूप में अपनी शुरुआत की। उन्होंने जाने तू या जाने ना में अब्बास टायरवाला और होम डिलीवरी में सुजॉय घोष की सहायता की। 2016 में उन्होंने sequel film Tanu weds Manu returns के कुछ हिस्सों के लिए गीत लिखे, जिसमें बन्नो, मारी गली, ओ साथी मेरे, ओल्ड स्कूल गर्ल, गनी बावरी और हो गया प्यार जैसे ट्रैक शामिल थे।
Durga Puja को लेकर ये नियम हुआ तय। Durga Puja आने वाली है, ऐसे में इसको लेकर तैयारियां शुरू कर दी गई है। वहीं अब Durga Puja को लेकर नियम भी तय कर दिए गए हैं, जिसके तहत दशहरा में मां दुर्गा की मूर्ति की ऊंचाई 20 फुट से अधिक नहीं होनी चाहिए और पंडाल की ऊंचाई 40 फुट से अधिक नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा मूर्ति के ऊपरी ढांचे की ऊंचाई भी 40 फुट से कम होनी चाहिए। वहीं प्रत्येक पूजा समिति यह सुनिश्चित करेगा कि मूर्तियों का निर्माण प्राकृतिक सामग्री से हो। मूर्ति के निर्माण में प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग न किया जाए। वहीं विसर्जन से पहले फूल, कागज और प्लास्टिक से बनी सजावटी सामग्रियों को भी हटा देना होगा। पूजा समितियों को जिला प्रशासन या संबंधित विभाग को अनिवार्य रूप से घोषणा पत्र देना होगा कि मूर्ति का निर्माण प्राकृतिक सामग्री से किया गया है, इसमें जहरीली भारी धातुओं वाले कृत्रिम रंग का उपयोग नहीं किया गया है। बता दें कि मूर्तियों का विसर्जन कृत्रिम तालाबों में ही किया जाना है। ऐसे में अगर किसी पूजा समिति के द्वारा नियम का उल्लंघन किया जाता है तो उसे जुर्माना चुकाना पड़ सकता है। Vikram Lander और Pragyan Rover के साथ आज फिर से स्थापित हो सकता है संचार। आज यानी कि 22 सितंबर को एक बार फिर से चंद्रमा पर सूरज की किरणें पड़ने के बाद इसरो के द्वारा Vikram Lander और Pragyan Rover के साथ संचार स्थापित करने की कोशिश की जाएगी। बता दें कि चांद पर अंधेरा होने के बाद इसरो के द्वारा लैंडर विक्रम को बीते 4 सितंबर को स्लीप मोड में डाल दिया गया था, जबकि Pragyan Rover को 2 सितंबर को ही स्लीप मोड में डाल दिया गया था। ऐसे में आज चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव में शिव शक्ति बिंदु पर जब फिर से सूर्य का प्रकाश लौटेगा तो इन्हें ऑन किया जाएगा, जिससे कि फिर से लैंडर और Pragyan Rover के एक्टिव होने की उम्मीद है। बता दें कि इसरो के द्वारा पहले ही यह जानकारी दे दी गई थी कि सूर्य की रोशनी मिलते ही ये दोनों चार्ज हो जाएंगे और एक्टिव मोड में आ जाएंगे। ऐसे में अगर आज दोबारा Pragyan और लैंडर से संपर्क स्थापित होता है तो कई नए पहलू सामने आ सकते हैं। राज्य के इकसठ पिछड़े प्रखंडों के विकास की नए सिरे से बनेगी योजना। योजना एवं विकास विभाग के द्वारा राज्य के इकसठ पिछड़े प्रखंडों के विकास के लिए नए सिरे से कार्य योजना बनाई जा रही है। मालूम हो कि बीते दिनों नीति आयोग के अधिकारियों की टीम के द्वारा भी इन प्रखंडों के विकास योजना को लेकर समीक्षा की गई थी और साथ ही योजना एवं विकास मंत्री विजेंद्र प्रसाद यादव व विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुणीश चावला के द्वारा भी इन प्रखंडों को लेकर उच्च स्तरीय बैठक की गई थी। इसी को देखते हुए अब केंद्र सरकार की ओर से इन इकसठ पिछड़े प्रखंडों के विकास के लिए विशेष कार्यक्रम चलाया जा रहा है, जिसके तहत यहाँ स्वास्थ्य और पोषण, शिक्षा, कृषि, जल संसाधन, वित्तीय समावेशन और कौशल विकास पर विशेष ध्यान दिया जाएगा। वहीं इन प्रखंडों को बेहतर बनाने के लिए केंद्र सरकार की ओर से अलग से राशि भी मुहैया कराई जाएगी। मालूम हो कि इकसठ पिछड़े प्रखंड राज्य के सत्ताईस जिलों से हैं, जिनमें बेगूसराय, katihar, jamui, औरंगाबाद, lakhisarai, purnea, बांका, nawada, गया, muzaffarpur, khagaria, अररिया, shiekhpura, पूर्वी चंपारण, भागलपुर, madhepura, kaimur, munger, vaishali, गोपालगंज समेत कई नाम शामिल हैं।
Bihar board inter परीक्षा 2025 के लिए registration शुरू। अगर आप भी उन छात्रों में हैं जो Bihar Board Inter परीक्षा 2025 में भाग लेने वाले हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा Bihar Board Inter परीक्षा 2025 में भाग लेने वाले ग्यारहवीं कक्षा के विद्यार्थियों के लिए registration की तिथि जारी कर दी गई है, जिसके तहत इस परीक्षा के लिए registration की शुरुआत 20 सितंबर से हो चुकी है, जो कि 11 अक्टूबर तक चलेगी। ऐसे में जो छात्र इसके लिए registration करना चाहते हैं वह समिति के website senior secondary dot Bihar board online dot com के माध्यम से शिक्षण संस्थानों के प्रधान द्वारा अपना registration करवा सकते हैं। वहीं registration के दौरान अगर कोई परेशानी होती है तो विद्यार्थी हेल्पलाइन नंबर शून्य छः एक दो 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 तीन शून्य शून्य तीन नौ पर संपर्क कर सकते हैं। बता दें कि जिस विद्यार्थी के द्वारा registration नहीं किया जाता है उन छात्रों को 2025 में होने वाले वार्षिक परीक्षा में बैठने की अनुमति नहीं दी जाएगी। बिहार प्रशासनिक सेवा के छह अफसर बदले, आठ आईपीएस अफसरों का किया तबादला। बिहार सरकार के द्वारा तीन एसडीओ को हटाते हुए प्रशासनिक सेवा के छह अफसर को बदल दिए गए हैं और साथ ही आठ आईपीएस अफसर का तबादला कर दिया गया है। बता दें कि सामान्य प्रशासन विभाग के द्वारा जारी किए गए अधिसूचना के अनुसार जिन छह बिहार प्रशासनिक सेवा के अफसर को बदला गया है उनमें sitamarhi के अनुमंडलीय लोक शिकायत निवारण पदाधिकारी रोचना माधुरी को महाराजागंज का एसडीओ बनाया गया है, तो वहीं बांकीपुर अंचल के कार्यपालक पदाधिकारी राकेश कुमार सिंह को अनुमंडल पदाधिकारी मोहनिया, निर्मली अनुमंडल के लोक शिकायत निवारण पदाधिकारी लतीफुर रहमान अंसारी को अनुमंडल पदाधिकारी kishanganj बनाया गया है। इसके अलावा kishanganj के अनुमंडल पदाधिकारी अमिताभ कुमार गुप्ता का तबादला कर रक्सौल अनुमंडल का लोक शिकायत निवारण पदाधिकारी बना दिया गया है और siwan के महाराजगंज अनुमंडल के एसडीओ संजय कुमार को हटाकर patna नगर निगम के बांकीपुर अंचल का कार्यपालक पदाधिकारी और मोहनिया के एसडीओ सत्येंद्र प्रसाद को स्थानांतरित कर श्रम संसाधन विभाग का ओएसडी बना दिया गया है। वहीं जिन आठ आईपीएस अफसर का तबादला किया गया है उनमें भागलपुर के आयुक्त दयानिधान पांडे, munger प्रमंडल के आयुक्त संजय कुमार सिंह, कला संस्कृति विभाग के अपर मुख्य सचिव दीपक आनंद, कृषि विभाग के संयुक्त सचिव अनिल कुमार झा, श्रीमती रूबी, कृषि विभाग के संयुक्त सचिव संजय कुमार सिंह, सहकारिता विभाग के संयुक्त सचिव अभय झा और परिवहन विभाग के विशेष सचिव सन्नी सिन्हा के नाम शामिल हैं। रक्त अवयवों की उपलब्धता की जानकारी हेतु इस वेबसाइट पर जानकारी करें प्राप्त। बिहार सरकार के स्वास्थ्य विभाग के द्वारा आईपीआरडी बिहार पर एक पोस्ट शेयर कर यह जानकारी दी गई है कि रक्त प्लेटलेट्स, प्लाज्मा एवं अन्य रक्त अवयवों की उपलब्धता की जानकारी हेतु ई रक्त कोष की website H T T P colon slash slash E R A K T K O S H dot in और ऐप पर जाएं। बता दें कि राज्य के सरकारी अस्पतालों में भर्ती मरीजों के लिए राज्य में सरकारी रक्त केंद्रों में प्लेटलेट्स और एसडीपी निःशुल्क उपलब्ध है। वहीं सरकारी रक्त केंद्रों द्वारा निजी स्कूलों में भर्ती मरीजों के लिए प्रोसेसिंग शुल्क आरडीपी के लिए चार सौ रुपये और एसडीपी के लिए सात हजार पाँच सौ रुपये लिए जाते हैं। वहीं निजी रक्त केंद्रों के द्वारा ली जाने वाली अधिकतम प्रोसेसिंग शुल्क आरडीपी के लिए चार सौ रुपये और एसडीपी के लिए ग्यारह हजार रुपये हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आप यह ई रक्त कोष ऐप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। बिहार की हवा पर शोध करेगा आईआईटी कानपुर। अगले दो वर्षों तक आईआईटी कानपुर बिहार की वायु गुणवत्ता पर शोध करने वाला है। इसको लेकर प्रदेश के 522 ब्लॉकों में एयर क्वालिटी मॉनिटरिंग स्टेशन स्थापित किए गए हैं। बता दें कि आईआईटी कानपुर के द्वारा शोध के दौरान जो भी आंकड़ा प्राप्त किया जाएगा उसके आधार पर विश्लेषण कर उससे निकले निष्कर्ष के आधार पर प्रदेश की वायु गुणवत्ता को बेहतर बनाने और पर्यावरण प्रदूषण को कम करने के लिए उपयोगी सुझाव दिए जाएंगे। मालूम हो कि आईआईटी कानपुर और बिहार राज्य प्रदूषण नियंत्रण परिषद के बीच लगभग छह महीना पहले इससे संबंधित एमओयू पर हस्ताक्षर किया गया था, जिसके तहत प्रदेश के सभी पाँच ब्लॉकों में एयर क्वालिटी मॉनिटरिंग स्टेशन स्थापित किए जाने हैं, जिनमें से 522 ब्लॉकों में एयर क्वालिटी मॉनिटरिंग स्टेशन स्थापित किया जा चुका है, तो वहीं बाकी बचे 12 ब्लॉकों में भी इस माह के अंत तक इन्हें स्थापित कर दिया जाएगा। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे जगन्नाथ मंदिर के बारे में। बोधगया में महाबोधि मंदिर से उत्तर में 25 फीट की दूरी पर स्थित जगन्नाथ मंदिर बिहार का प्रसिद्ध धार्मिक स्थल है। मुख्य मंदिर में भगवान श्री कृष्ण, बलराम व देवी सुभद्रा की भव्य विग्रह मूर्तियां स्थापित है। इस मंदिर परिसर में राम जानकी मंदिर की भी स्थापना की गई है, जो नवनिर्मित है। मंदिर का मुख्य द्वार दक्षिण दिशा में और साथ ही यहाँ एक पीपल का पेड़ देखने को मिलेगा, जो काफी समय से मंदिर परिसर में है। प्राचीन परंपरा के अनुसार जगन्नाथ मंदिर में हर एक दिन दोपहर बारह बजे से दो बजे के बीच महाप्रसाद का भगवान को भोग के बाद भक्तों के बीच वितरण होता है। इसमें रविवार से शुक्रवार तक चावल, दाल, सब्जी, पापड़ आदि और शनिवार को खिचड़ी का भोग बनता है। प्रत्येक वर्ष जून जुलाई के महीने में उड़ीसा स्थित जगन्नाथपुरी से रथ यात्रा के आरंभ के साथ बोधगया स्थित जगन्नाथ मंदिर से भी रथ यात्रा का भव्य आयोजन होता है। विदेशी कंपनियां आ रही बिहार, खुलेंगे रोजगार के द्वार। अमेरिकी कंपनी एनालिटिक्स और एआई परामर्श कंपनी टाइगर एनालिटिक्स अक्टूबर 2023 में भारत में अपना चौथा ऑफिस खोलने जा रही है, जो कि बिहार के राजधानी पटना में खुलने वाली है। इससे पहले इनकी तीन ऑफिस भारत के चेन्नई, हैदराबाद और बेंगलुरु में खुली हुई है, जिसमें करीब 4000 कर्मचारी कार्यरत हैं। बता दें कि इस बात की जानकारी बिहार उद्योग विभाग के अपर मुख्य सचिव संदीप पौंड्रिक के द्वारा एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर दी गई है। उन्होंने ट्वीट कर लिखा है कि संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित एक उन्नत एनालिटिक्स और एआई परामर्श कंपनी टाइगर एनालिटिक्स अक्टूबर 2023 में भारत में अपना चौथा कार्यालय पटना बिहार में खोलेगी। भारत में चेन्नई, हैदराबाद और बेंगलुरु में इसके लगभग 4000 कर्मचारी हैं। चेन्नई में सीईओ श्री महेश कुमार और उनकी टीम के साथ अच्छी बैठक हुई और आगे की रणनीति तय की गई है। बता दें कि इस कंपनी के खुलने से बिहार में आईटी के क्षेत्र में रोजगार की संभावनाएं बढ़ेंगी।
उत्तर Bihar का पहला स्मार्ट प्रीपेड वाला डिवीजन बना ये जिला। बीते दिन ऊर्जा विभाग के प्रधान सचिव सह सीएमडी संजीव हंस आईएएस के द्वारा muzaffarpur समाहरणालय में आयोजित कार्यक्रम में घोषणा कर यह जानकारी दी गई है कि muzaffarpur उत्तर Bihar का पहला स्मार्ट प्रीपेड वाला डिवीजन बन गया है। इस दौरान उन्होंने सभी को इस उपलब्धि हासिल करने को लेकर बधाई भी दी। उन्होंने कहा कि muzaffarpur सर्कल में पहला मीटर वर्ष 2022 में 29 दिसंबर को सरैयागंज में व्यवसायी चंद्रमोहन खन्ना के घर पर लगाया गया था और आज लगभग साढ़े आठ महीनों के बाद हमने यहाँ मीटर लगाने का काम पूरा कर लिया है। उन्होंने कहा कि हम Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के नेतृत्व में और ऊर्जा मंत्री के नेतृत्व में लगभग 19 लाख स्मार्ट मीटर लगाने के साथ Bihar पूरे देश में स्मार्ट मीटर इंस्टॉलेशन के क्षेत्र में अग्रणी भूमिका निभा रहा है। उन्होंने कहा कि हम स्मार्ट मीटर लगाने के साथ ट्रांसफार्मर की एनर्जी ऑडिट भी कर रहे हैं। व्हीलचेयर रग्बी चैंपियनशिप में Bihar ने ब्रॉन्ज मेडल पर जमाया कब्जा। 9 सितंबर से 11 सितंबर तक महाराष्ट्र के पुणे में छत्रपति शिवाजी स्टेडियम बालवाड़ी में आयोजित पांचवी राष्ट्रीय व्हीलचेयर रग्बी चैंपियनशिप में Bihar की टीम के द्वारा हरियाणा को तेईस नौ से हराकर तीसरा स्थान प्राप्त करते हुए अपने नाम ब्रॉन्ज मेडल कर लिया गया है। बता दें कि इस खेल में Bihar के विभिन्न जिलों से कुल आठ खिलाड़ी शामिल थे, जिसमें गया से शैलेश कुमार जो कि कप्तान, आरा से धीरज कुमार, nawada से राजीव कुमार, छपरा से दीपक कुमार और अमित कुमार, siwan से दीपक शर्मा, Bihar की राजधानी patna से सनीश्वर कुमार और राहुल कुमार के नाम शामिल है। बता दें कि इस प्रतियोगिता में देश भर से पंद्रह राज्यों की टीमों ने हिस्सा लिया था। मालूम हो कि इससे पहले वर्ष 2019 और 22 में भी Bihar इस खेल में सिल्वर मेडल ला चुका है। राज्य सरकार के द्वारा शैलेश कुमार को एक लाख रुपए की राशि भी दी गई है। राज्य के कई जिलों में बारिश के आसार। Bihar में बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार प्रदेश के ज्यादातर जिलों में बारिश की संभावना जताई गई है। मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार 24 सितंबर तक प्रदेश के जिलों में बारिश की संभावना जताई गई है। इस दौरान येलो अलर्ट, ऑरेंज अलर्ट और रेड अलर्ट तक जारी किया गया है। बाईस सितंबर को लेकर जारी अपडेट में यह बताया गया है कि kishanganj और supaul में भारी बारिश की आशंका जताई गई है। इन इलाकों में रेड अलर्ट जारी किया गया है। वहीं sitamarhi, sheohar, muzaffarpur, भागलपुर, khagaria और munger के जिलों में एक या दो स्थानों पर भारी बारिश की संभावना जताई जा रही है। इन इलाकों में येलो अलर्ट जारी किया गया है। इधर madhubani, दरभंगा, samastipur, vaishali और patna में एक या दो स्थानों पर बारिश होने की संभावना है। इन इलाकों में ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। हर प्रखंड में दो दो साधन सेवी होंगे बहाल। Bihar शिक्षा परियोजना परिषद के राज्य परियोजना निदेशक बी कार्तिकेय धनजी के द्वारा राज्य के सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों को जानकारी देते हुए दिशा निर्देश जारी कर कहा गया है कि राज्य के हर प्रखंड में दो दो सेवानिवृत्त शिक्षकों को साधन सेवी के रूप में बहाल किया जाएगा, जिससे कि राज्य के कुल पाँच सौ चौंतीस प्रखंडों में कुल एक हजार अड़सठ साधन सेवी नियुक्त होंगे। बता दें कि परियोजना निदेशक के द्वारा जिला शिक्षा पदाधिकारी को लिखे पत्र में यह कहा गया है कि हर प्रखंड में पाँच पाँच साधन सेवी को नियुक्त करने का निर्णय लिया गया था। जुलाई 2023 में प्रत्येक प्रखंड के लिए तीन तीन साधन सेवी को रखा गया था, लेकिन अब यह सूचना मिल रही है कि कुछ प्रखंड में साधन सेवी ने पद त्याग दिया है। ऐसे में यह आदेश दिया जाता है कि प्रखंडों में दो दो के अलावा जहाँ इसके पद खाली हैं उन जगहों पर भी नियुक्ति की जाए। बता दें कि साधन सेवी के चयन के लिए हर जिला स्तर पर कमेटी का गठन किया गया है। मुख्यमंत्री कन्या विवाह योजना के अंतर्गत मिलती है आर्थिक सहायता। मुख्यमंत्री कन्या विवाह योजना के अंतर्गत ग्रामीण तथा शहरी क्षेत्रों के गरीब परिवार की कन्या को विवाह के समय आर्थिक सहायता प्रदान की जाती है। बता दें कि इस योजना के अंतर्गत दी जाने वाली अनुदान की राशि पाँच हजार रुपए डीबीटी के माध्यम से भुगतान की जाती है। हालांकि इसके लिए कुछ प्रमाण पत्र होने जरूरी हैं, जिसके तहत अंचल पदाधिकारी द्वारा निर्गत आय प्रमाण पत्र साठ हजार रुपए से कम अथवा बीपीएल की प्रकाशित सूची होनी चाहिए। अंचल पदाधिकारी, अनुमंडल पदाधिकारी द्वारा निर्गत आवास प्रमाण पत्र, भूमि से संबंधित प्रमाण पत्र होने चाहिए और विवाह निबंधन प्रमाण पत्र जो कि शहरी क्षेत्रों के लिए वार्ड पार्षद एवं ग्रामीण क्षेत्रों के लिए मुखिया के द्वारा प्रदान किया होना चाहिए। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए प्रखंड विकास पदाधिकारी से संपर्क करें या टोल फ्री नंबर एक आठ शून्य शून्य तीन चार पाँच छह दो छह दो पर भी संपर्क किया जा सकता है। इस दिन केवल निन्यानवे रुपए में थिएटर में देखिए अपनी फेवरेट फिल्म। अगर आप भी सस्ते दामों में टिकट लेकर थिएटर में अपनी फेवरेट फिल्म देखने का मजा लेना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि इस साल काफी जोर शोर से नेशनल सिनेमा डे सेलिब्रेट किया जा रहा है, जो कि तेरह अक्टूबर को मनाया जाता है। ऐसे में इस दिन सिनेमा घरों में दर्शकों को केवल निन्यानवे रुपए में फिल्मों के टिकट मिल जाएंगे। बता दें कि इसके लिए मल्टीप्लेक्स एसोसिएशन ऑफ इंडिया और पूरे भारत के सिनेमाज फिल्म प्रेमियों के लिए एक अविश्वसनीय मूवी मैराथन के लिए एकजुट हुए हैं। मालूम हो कि पिछले साल की शानदार सफलता के बाद इस साल राष्ट्रीय सिनेमा दिवस चार हजार से अधिक स्क्रीनों पर मनाया जाएगा, जिनमें PVR, INOX, Cinepolis, Mirage, City Pride, Asian, Mukta A two, Movie Time, Web, M two K, Delite और कई अन्य थिएटर इसका हिस्सा हैं। राज्य के दो सौ इकसठ नगर निकायों के एक एक घर की जानकारी होगी ऑनलाइन। बहुत जल्द ही राज्य के सभी दो सौ इकसठ नगर निकायों में मौजूद सभी घरों की जानकारी मानचित्र पर ऑनलाइन मिलेगी, जिससे कि नगर निकाय के मैप पर किसी घर पर क्लिक करते ही उसकी फोटो के साथ पूरी जानकारी मिल जाएगी। बता दें कि इसके लिए सभी नगर निकायों को जीआईएस मैपिंग कराई जाएगी, जिसे पूरा करने के लिए डेढ़ साल का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। मालूम हो कि इस कार्य को करने के लिए बहुत जल्द ही नगर विकास एवं आवास विभाग के द्वारा योग्य निजी कंपनी का चयन किया जाएगा। इसके लिए विभाग के द्वारा प्रस्ताव जारी किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि करीब दो वर्ष पहले ही राज्य के सभी उन्नीस नगर निगम समेत संतावन प्रमुख शहरों को जीआईएस मैपिंग कराने की कवायद शुरू कर दी गई थी।
मोदी सरकार को उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव की चेतावनी। बीते दिन बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा मोदी सरकार पर हमला बोलते हुए कहा गया कि मोदी सरकार ये अच्छे से जान ले कि अगर बीजेपी के द्वारा देश की 60 फीसदी ओबीसी आबादी का हक खाने का दुस्साहस किया जाता है तो ओबीसी उनकी ईंट से ईंट बजा देगा। इसके साथ ही उन्होंने महिला आरक्षण को लेकर केंद्र सरकार की नीयत पर सवाल उठाते हुए कहा कि केंद्र सरकार पिछड़ा विरोधी है, महिला आरक्षण का बिल पेश हुआ है, उसमें ओबीसी और अल्पसंख्यक समुदाय की महिलाओं को हक नहीं दिया गया। भाजपा कभी नहीं चाहती कि लोकतंत्र के मंदिर में ओबीसी और अल्पसंख्यक समुदाय की महिलाएं अपनी बात रखें। यही कारण है कि महिला आरक्षण में ओबीसी वर्ग को आरक्षण नहीं दिया गया है। हमारी शुरू से यही मांग थी कि ओबीसी वर्ग की महिलाओं के लिए भी आरक्षण का प्रावधान हो, लेकिन मोदी सरकार ने ऐसा नहीं किया। उन्होंने कहा कि इस बिल को बस जुमले के लिए लाया गया है, सरकार इस बिल को ले आई है लेकिन इन्हें लागू तो करना नहीं है। राहुल गांधी के कूली अवतार पर गिरिराज का तीखा तंज। सोशल मीडिया पर राहुल गांधी की कूली वाली तस्वीर खूब वायरल हो रही है। वहीं अब उनके इस अवतार पर केंद्रीय मंत्री और बीजेपी सांसद गिरिराज सिंह के द्वारा एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर राहुल गांधी पर तीखा हमला बोला गया है। उन्होंने ट्वीट कर लिखा है कि रेलवे स्टेशन से उठकर एक शख्स प्रधानमंत्री बन गया, ये भी चक्का वाला खाली बैग उठाकर वहीं कोशिश कर रहा है, एक दिन ये आदमी बड़ा होकर राहुल गांधी बनेगा। दरअसल राहुल गांधी दिल्ली के आनंद विहार रेलवे स्टेशन पर पहुंचे थे, जहां उन्होंने स्टेशन पर मौजूद कुलियों से बातचीत की। वहीं इस दौरान राहुल गांधी भी कूली के वेशभूषा में नजर आए। वहीं इस दौरान राहुल गांधी के द्वारा न केवल कूलियों की समस्याएं सुनी गई, बल्कि उन्होंने कूली की तरह सूटकेस भी उठाया, जिसकी तस्वीर अब सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रही है और लोग उस पर तरह तरह की प्रतिक्रिया दे रहे हैं। भारत के खिलाफ पहले वनडे में नहीं खेल पाएंगे स्टार्क और मैक्सवेल। आज मोहाली के Punjab cricket association IS Bindra stadium में भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले जाने वाले तीन मुकाबले की वनडे सीरीज के पहले मैच में ऑस्ट्रेलिया के कप्तान पैट कमिंस के द्वारा की गई पुष्टि के अनुसार ऑस्ट्रेलियाई टीम के दिग्गज तेज गेंदबाज मिचेल स्टार्क और स्टार ऑलराउंडर ग्लेन मैक्सवेल नहीं खेल पाएंगे। दरअसल तेज गेंदबाज मिचेल स्टार्क आज के होने वाले मैच में इसलिए नहीं खेल पाएंगे क्योंकि वो अभी तक अपनी कमर की तकलीफ से पूरी तरह से उबर नहीं पाए हैं। हालांकि ऑस्ट्रेलिया के कप्तान पैट कमिंस के द्वारा यह उम्मीद जताई गई है कि मिचेल स्टार्क भारत के खिलाफ खेले जाने वाले अंतिम दो वनडे मैचों में जरूर खेलेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ये दोनों ही खिलाड़ी उस टीम का हिस्सा नहीं थे जो हाल ही में एक दिवसीय श्रृंखला के लिए दक्षिण अफ्रीका गई थी। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। भारत पाकिस्तान के बीच की लड़ाई में 1965 को आज ही के दिन संयुक्त राष्ट्र की पहल पर युद्ध विराम हुआ। प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह 2008 में अमेरिका और फ्रांस की 10 दिवसीय यात्रा पर रवाना हुए। भारतीय योजना आयोग ने 2011 को सुप्रीम कोर्ट में दाखिल हलफनामे में शहरों में नौ सौ पैंसठ रुपए और गांवों में सात सौ इक्यासी रुपए प्रति महीना खर्च करने वाले व्यक्ति को गरीब मानने से इनकार किया। भारत के समाज सुधारक वी एस श्रीनिवास शास्त्री का जन्म अठारह सौ उनहत्तर में हुआ। भारत के सिक्किम राज्य के मुख्यमंत्री तथा राजनीतिक दल सिक्किम डेमोक्रेटिक फ्रंट के संस्थापक पवन कुमार चामलिंग का जन्म 1950 में हुआ। आज के दिन सिख समुदाय के पहले गुरु नानक देव जी का पंजाब के करतारपुर में पंद्रह को निधन हुआ था। इन्होंने ही सिख धर्म की स्थापना की थी। हिंदी व मराठी फिल्मों की प्रसिद्ध अभिनेत्री दुर्गा खोटे का निधन उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ। भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान और पटौदी के नवाब मंसूर अली खान पटौदी का निधन 2011 में हुआ। आज के दिन को राष्ट्रीय गुलाब दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। वायरल में आज हम बात करेंगे लकी ड्रॉ के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे लकी ड्रॉ के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने ट्वीट में लिखा है कि Times of India news report में दावा किया गया है कि जीतने का मौका इंडिया पोस्ट जीबी समिट एक हजार डॉलर मूल्य के उपहार। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि आकर्षक लगता है ना, हालांकि आप ठगे जाने वाले हैं। यह लकी ड्रॉ नकली है। इंडिया पोस्ट ऑफिस से इसका कोई संबंध नहीं है। सरकार से संबंधित किसी भी संदिग्ध जानकारी को हमेशा चलाएं। व्हाट्सएप पर अब पेटीएम और गूगल पे की तरह कर सकेंगे पेमेंट। मेटा के स्वामित्व वाले इंस्टेंट मैसेजिंग ऐप व्हाट्सएप पर हाल ही में नया अपडेट आया है, जिसके बाद WhatsApp users UPI app, debit card, credit card और नेट बैंकिंग का यूज करके ऑनलाइन भुगतान कर सकेंगे। व्हाट्सएप की ओर से ब्लॉग पोस्ट में बताया गया है कि हम आपके लिए एक ऐसा फीचर लाने जा रहे हैं जिसके जरिए आप चैटिंग के दौरान आसानी से खरीदारी कर पाएंगे। आज से भारत में लोग अपने कार्ट में आइटम जोड़ सकते हैं और भारत में चल रहे सभी यूपीआई ऐप्स के माध्यम से डेबिट और क्रेडिट कार्ड जैसे किसी भी पसंदीदा तरीके से भुगतान कर सकते हैं। व्हाट्सएप के ब्लॉग में आगे बताया गया है कि किसी भी चीज़ के लिए भुगतान करना संदेश भेजने जितना आसान बनाने के लिए रेज रेपे और पेयू के साथ व्हाट्सएप को साझेदारी करके खुशी हो रही है। यूपीआई ऐप्स में अब गूगल पे, फोन पे, पेटीएम और बहुत कुछ शामिल है। पहले यूजर्स व्हाट्सएप पर इन ऐप्स के माध्यम से भुगतान कर सकते थे, लेकिन केवल व्हाट्सएप के बाहर रीडायरेक्ट होने के बाद, लेकिन अब ऐसा करने की जरूरत नहीं होगी। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपा करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, पहली बार दिव्यांगजनों का महाकुंभ उत्तर प्रदेश में कहाँ आयोजित हुआ है? Option A Lucknow, option B Varanasi, option C Prayagraj, option D Agra. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी वाराणसी। अगला सवाल, किस विश्वविद्यालय को विश्व धरोहर के रूप में यूनेस्को ने मान्यता दी है? ऑप्शन ए जेएनयू को, option B Delhi university, option C Lucknow विश्वविद्यालय, ऑप्शन डी शांति निकेतन विश्वविद्यालय। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी शांति निकेतन विश्वविद्यालय। अगला सवाल, बिहार में ध्रुपद गान के महत्वपूर्ण केंद्र निम्न में से कौन है? Option A Darbhanga, option B Buxar, option C Bettiah, option D उपरोक्त सभी।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। अगला सवाल, दिए गए निम्न पर्यटन स्थल में कौन vaishali में स्थित नहीं है? ऑप्शन ए राजा विशाल का गढ़, ऑप्शन बी राज्याभिषेक पुष्करणी, ऑप्शन सी कमल तालाब, ऑप्शन डी नाथनगर। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी नाथनगर। अगला सवाल, बिहार में विष्णुपद मंदिर निम्न में से कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए गया में, ऑप्शन बी vaishali में, ऑप्शन सी मोतिहारी में, ऑप्शन डी patna में। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए गया में। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है मोहम्मद फहीम, धनंजय कुमार, रंजीत मिश्रा, हिराली सबरी, ए एस दिनेश के के, रोनू गोलू कुमार, रविशंकर, कुश कुमार यादव, प्रहलाद कुमार, रानी खान, दीपेंद्र ठाकुर, अतीक खान, बाबूलाल मरांडी, विकास दास, प्रियामल यादव। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, यदि आपको किसी विश्व प्रसिद्ध व्यक्ति से 10 मिनट मिलने का अवसर मिले तो आप किससे मिलना चाहेंगे? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।